नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा 10 के हिंदी की Worksheet नंबर 28 और आज की Worksheet काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस Worksheet में बहुत ही नैतिक बातों को बताया गया है और आप जानते हैं कि हमारी उन्नति के लिए नैतिकता कितना महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं कि हमें आज क्या सीखना है। अर्थ प्रणाली के कारण व्यक्ति का नैतिक पतन हुआ है। अर्थ प्रणाली मतलब हर काम में आर्थिक विकास को सोचना, आर्थिक लाभ को सोचना, इसको अर्थ प्रणाली कहा गया है कि अगर मैं इस काम को करता हूं तो मुझे क्या फ़ायदा होगा, कितने रुपए का फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, और सभी काम के परिणाम आर्थिक रूप में ही आंकना, यह अर्थ प्रणाली कहलाता है। आज मनुष्य सिद्धियों के पीछे भाग रहा है। सिद्धियों का पीछे, सिद्धियों का मतलब भौतिक लाभ हुआ कि उससे हमको भौतिक लाभ क्या प्राप्त होगा, तो उसके पीछे भाग रहा है। वह अपनी उच्च संस्कृतियों को और श्रेष्ठ साधनाओं को भूलता जा रहा है। मतलब कि हमारी जो उच्च संस्कृति है, हमारी जो श्रेष्ठ आत्मिक बल है जिसको कि हम लोगों ने साधना से प्राप्त किया है, उसको मनुष्य भूलता जा रहा है। मन की चंचलता, मन आज इस तरफ है कल उस तरफ जाएगा, तो इसको चंचलता बोलते हैं। मन की चंचलता, लाभ, उद्विग्नता, आशा भंग, दुविधा, पलायन आदि मनुष्य को भ्रष्टाचार की ओर ले जा रहे हैं। वैदिक शिक्षा में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष नामक चार फल मानव को सन्मार्ग पर अग्रसर करने के लिए स्वीकार किए गए हैं। वैदिक शिक्षा में कहा गया है कि मनुष्य जीवन में प्रत्येक मनुष्य को चार फल प्राप्त करने होते हैं, अर्थात धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म का मतलब होता है कि अपने धर्म पर अडिग रहकर उनको अपने जीवन को जीना होता है। अर्थ का मतलब होता है कि धर्मानुसार आचरण करते हुए अपने जिंदगी को चलाने के लिए धन की प्राप्ति करें, यह अर्थ कहलाता है। और काम का मतलब होता है कि अपने अंदर की कामनाओं को वह प्राप्त करें, अपने अंदर की इच्छाओं को, उनके अंदर क्या इच्छा हो रही है इसकी प्राप्ति काम के अंतर्गत आती है। और फिर अंत में मोक्ष होता है और मोक्ष के माध्यम से वह जब इस जिंदगी को त्यागे, जब उनका जिंदगी समाप्त हो तो उनको मोक्ष की प्राप्ति हो, मतलब परमानंद, उस परमात्मा में, उस भगवान में, खुदा में, अल्लाह में एक आकार हो जाए, जिसकी वजह से उन्हें दोबारा धरती पर न आना पड़े। तो इस तरह के चार फल मानव को सन्मार्ग पर अग्रसर करते हैं, क्योंकि यह नैतिकता से भरा हुआ होता था, तो इसके लिए वो अच्छे मार्ग पर चलना पड़ता है और अच्छे कर्म करने पड़ते हैं, अच्छा आचरण करना पड़ता है। तो यह सन्मार्ग पर अग्रसर करने के लिए स्वीकार किए गए हैं। आज का मानव केवल अर्थ मतलब केवल पैसे की बात ही समझता है और काम के पीछे अंधा हो रहा है और अपनी कामना, अपनी इच्छा के पीछे ही वो भागता जा रहा है, उसी में अंधा हो रहा है।
उसे अर्थ या पैसा चाहिए, पैसे से वह काम अर्थात भ्रष्ट आचरण की ओर बढ़ता है। अपनी कामनाओं की पूर्ति करने के लिए वो गलत गलत तरीके के काम भी करना शुरू कर देता है। आज की सर्वव्यापी अशांति, सबको जो अशांति है कि अब मुझे और चाहिए और चाहिए और चाहिए, उसकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं और असंतोष है, बहुत ज़्यादा प्राप्त करने के बाद भी उसके मन में कोई संतोष नहीं है, तो इसका मूल कारण वही भ्रष्टाचार है। भ्रष्टाचार मतलब भ्रष्ट आचरण, भ्रष्ट आचरण को भ्रष्टाचार बोलते हैं, भ्रष्ट आचार। व्यक्ति का मन शुद्ध न रहने से समाज दूषित हो रहा है, और जब व्यक्ति का मन शुद्ध नहीं होगा तो समाज का मन भी शुद्ध नहीं होगा, क्योंकि समाज का निर्माण ही व्यक्तियों से होता है। व्यक्ति का ये, व्यक्ति यह तथ्य भूल चुका है कि आत्मिक बल और नैतिक आचरण के बिना भौतिक उन्नति का कोई लाभ नहीं है। जब तक हमारे अंदर आत्मिक बल ना हो, नैतिक आचरण ना हो, तब तक भौतिक उन्नति चाहे हम कितना भी प्राप्त कर लें उसका कोई लाभ नहीं होता है। जो राष्ट्र, समुदाय या संप्रदाय अपने धर्म अर्थात कर्तव्य को नैतिकता के साथ नहीं जोड़ते, वहाँ असंतोष, घृणा और वैमनस्य अवश्य बढ़ता है। तो यह थी हमारी आज की प्रेरणादायक और पठित गद्यांश, और इस पर आधारित कुछ प्रश्न हैं, चलिए उनके उत्तर भी हम करते हैं। प्रश्न है कि व्यक्ति के नैतिक पतन का मुख्य कारण क्या है? तो इसका उत्तर है कि इसका नैतिक पतन का मुख्य कारण होगा वर्तमान अर्थ प्रणाली, उत्तर ख। और गद्यांश में दिए गए सिद्धियों शब्द का अभिप्राय क्या है? तो सिद्धियां मतलब भौतिक उपलब्धियां। और उसके बाद है वैदिक शिक्षा में के अनुसार कौन से चार फल मानव को सन्मार्ग की ओर अग्रसर करते हैं? तो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार फल व्यक्ति को सन्मार्ग की ओर अग्रसर करते हैं। प्रश्न चार है कि सर्वव्यापी अशांति और असंतोष का मूल कारण क्या है? तो सर्वव्यापी अशांति और असंतोष का मूल कारण है मानव का भ्रष्टाचार में लिप्त होना, आंसर ग। फिर प्रश्न पांच है कि राष्ट्र, समुदाय या संप्रदाय की उन्नति के लिए कर्तव्य को किससे जोड़ना चाहिए? तो कर्तव्य को नैतिकता से जोड़ना चाहिए। इसके बाद तीन प्रश्न हैं जिनके उत्तर हमें लिख कर देने हैं। जैसे छठा प्रश्न है कि आपके अनुसार अर्थ प्रणाली के कारण व्यक्ति का पतन कैसे हुआ? उसके बाद है कि मनुष्य को भ्रष्टाचार की ओर ले जाने के लिए किसे उत्तरदायी कहा जा सकता है? फिर प्रश्न आठ है कि किसी भी राष्ट्र, समुदाय या संप्रदाय का अपने धर्म को नैतिकता से जोड़ना क्यों आवश्यक है? अपने मित्रों से चर्चा कर लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों का उत्तर लिखना शुरू करते हैं।
प्रश्न छह है कि आपके अनुसार अर्थ प्रणाली का पतन, अर्थ प्रणाली के कारण व्यक्ति का पतन कैसे हुआ? तो इसका उत्तर है कि अर्थ प्रणाली के अनुसार व्यक्ति किसी भी काम को करके इससे आर्थिक लाभ कमाना चाहता है, इसमें नैतिकता का महत्व नहीं रह गया, जिसकी वजह से व्यक्ति का पतन हुआ। उसके बाद है प्रश्न सात, मनुष्य को भ्रष्टाचार की ओर ले जाने के लिए किसे उत्तरदायी कहा जा सकता है? तो इसका उत्तर है कि मनुष्य को भ्रष्टाचार की ओर ले जाने के लिए सर्वव्यापी अशांति और असंतोष को उत्तरदायी कहा जा सकता है। नेक्स्ट है प्रश्न आठ कि किसी भी राष्ट्र, संप्रदाय या समुदाय या संप्रदाय को अपने धर्म को नैतिकता से जोड़ना क्यों आवश्यक है? अपने मित्रों से चर्चा कर लिखिए। तो इसका उत्तर है कि किसी भी राष्ट्र, समुदाय या संप्रदाय को भौतिक उन्नति प्राप्त करने के लिए अपने धर्म को नैतिकता से जोड़ना आवश्यक है। जो राष्ट्र, समुदाय या संप्रदाय अपने धर्म अर्थात कर्तव्य को नैतिकता के साथ नहीं जोड़ते, वहाँ असंतोष, घृणा और वैमनस्य अवश्य बढ़ता है। तो बच्चों, ये थी आपकी आज की worksheet, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.